पीपल एंड हिस्ट्री के लेटेस्ट बायग्रफी अलर्ट के लिए बेल आइकोन दबाना ना भूलें ये दास्ता है एक ऐसे अभिनेत्री की जिसने विधिवत प्रशिक्षन लिया अभिने का गोल्ड मेडल भी जीता और ऐसी मुख्तलिफ फिल्मों में इसने काम किया जिसने सब के होश उड़ा दिये इनका नाम है रेहाना सुल्तान तुब बेहन भी लगती हो बेटी भी लगती हो पता नहीं क्या नाम दो इस रिष्टे को रिष्टों के नाम तो मिल जाते हैं सर प्यार के नाम नहीं होते बस प्यार ही होता है जन्म 19 नमंबर सन 1950 में हुआ पैदाईश और तर्बियत अलाबाद में हुई याने की प्रयाग राज में जब इन्होंने ग्राजवेशन कर ली तब इनके पिता ने इनसे कहा कि दुम आगे क्या काम करना चाहती हो ये तफाकन रिहाना सुल्दान की नजर पड़ी FTII के एक एड़ पर हाना कि ये बहुत उत्सुक तो नहीं थी पर इनके पिता जी ने इनसे कहा कि फॉर्म भरो और जाओ, और डिशन दो रिहाना सुल्दान ने कभी रंगमंच पर काम नहीं किया था, लेकिन इनके अभिने और प्रतिवा ने जज्जिस के पैनल को बहुत है मुतासिर किया, इनका सेलेक्शन हुआ और ये FTII पहुँच गई अजब बात ये है कि अपने कोर्स के पहले साल में रिहाना सुल्दान सभी सब्जेक्ट्स में फेल हो गई थी उसके बाद महान एक्टिंग गुरू रोशन तनेजा ने इनसे कहा कि रिहाना तुम्हें महनत करनी होगी तुम्हें अंदाजा नहीं है कि तुम्हें कितनी प्रतिवा है अगले बरस रिहाना सुल्दान ने खूब महनत की और ये FTII में गोल्ड मेडल जीत कराई इसके साथ ही इन्हें राजिंदर सिंग बेदी की फिल्म भी मिली फिल्म का नाम था दस तक इत्तफाकन ये वो वक्त भी था जब बाबुराम इशारा जाने की बियार इशारा कि फिल्म चेतना भी इन्हें मिली दस तक के लिए इन्हें नाशनल फिल्म आवार्ट से नवाजा गया और चेतना ने तो सभी को होश उड़ा दिये अपने समय से आगे की फिल्म बियार इशारा ने बनाई थी रिहाना सुल्तान ने बहुत ही जबरदस्ब और बोल्ड सीन्स दिये खास्तोर पे वो पोस्टर जहां पे इनकी टांगे नजर आती है जिसके बीच से हीरो का चेहरा नजर आता है फिल्म चेतना के बाद इनकी एक बहुत ही बोल्ड इमेज बन गई एक ऐसी हिरोईन जो हट के सिनेमा कर रही है इस वज़े से बहुत से प्रोडूसर डिरेक्टर्स ने इनहें फैमिली ड्रामाज के लिए कास्त नहीं किया हाले कि उसके बाद इन्होंने कई फिल्मों में काम किया जैसे कि हार जीत, प्रेम परवत, किस्सा कुर्सी का वगएरा वगएरा ये पंजाबी फिल्म में भी नजर आई थी पुत्त जट्टादे जिसमें शत्रगन सिना इनके साथ थे बियार इशारा के साथ इनकी जोड़ी खूब जमी आगे जाकर इन दोनों ने शादी भी कर ली इस शादी से इने कोई बच्चा नहीं हुआ बियार इशारा फिल्में बनाते रहें और रिहाना सुल्तान धीरे धीरे फिल्मों से दूर हो गई ये मुंबई के एक पॉश इलाके जुहू में रहने लगी इनका एक छोटा भाई शोयद दुरानी भी आगे जाकर एक्टर बना इस बात पर भी गौर करना होगा इनके वालत भी एक प्रेडियूसर थे जिनका नाम था सुल्तान दुरानी रियाना सुल्तान की जुन्दगी बड़े अजब उतार चड़ावों से भरी रही बंबई में क्या? अब तो मेरा कहीं कोई और नहीं हरागा बढ़ापे की देहलीस पर जब इन्होंने कदम रखा तो कोशिश की कि ये दुबारा फिल्मों में या फिर टेलिविजन सीरियल्स में अक्टिंग करें पर काम जड़ा कठनाई से ही मिला ये चितरांगदा सिंग की माखा करदार नभाती नज़राईं थी फिल्म इंकार में फिर दीरे दीरे ये खबरे भी आईं कि इनकी माली हालत बहुत खराब है इनकी पती बियार इशारा का इंतकाल हो गया और उसके बाद ये काफी अकेली हो गए पर इस बात से कोई इंकार नहीं कर सकता कि ये वो अभी नेतरी रही जिन्होंने प्रशिक्शन लिया अपनी पहली फिल्म में नाशनल फिल्म आवार्ड लिया और वक्त से आगे की फिल्मों में इन्होंने काम किया भार्ड ये सिनिमा के इतिहास में रिहाना सुल्तान का नाम सदैव गर्व से लिया जाएगा महान प्रतिबहों के जीवन के बारे में जानने के लिए सब्सक्राइब करें पीपल अन हिस्ट्री झाल